आपको परवाइट करवाता है डिफेर्ट डिफेर्ट इग्जैम से रिलेटेड इन्फर्मेटिव एंड हेलफुल वीडियो तो डियर एस्पिरेट्स आज का हमारे यह जो है वह इंग्लिश एम से क्यूंसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियो है वीडियो के साथ अन तक जुड़े रहेगा जिसमें कि आपको इन डिटेल हर एक उप्शन को एक्स्प्लेइन किया जाएगा तापकि एक ही क्वेशन से आपके चार और क्वेशन जो भी यहां पर क्लियर होंगे तो प्लेस आदा वीडियो आपका फिर्स क्वेशन है इंसर्ट सूटिवल आर्टिकल इंसर्ट से आपका आर्टिकल के टापिक से विशन लिया गया है तो गॉड़ मेड ब्लाइं कंट्री एंड मेड ब्लाइंड ब्लाइंड टाउन और आपके यहां पर खुद को इनलाइस करने के लिए सातमस भी लगा सकते हैं तो देखो यहां पर क्या आएगा आपका option C आएगा the and the article God made the country particular है नो तो the आता है ठीक है and man made the town ठीक है तो यहां पर the ही आएगा आपका A, the या A, A नहीं आएगा next question है fill in the blank I blank depressed when I go for the interview अब यहां पर tense से question है अगर आपका tense का topic clear है तो आप बिल्कुल अच्छे से easily इसको fastly answer कर पाएंगे felt, I am feeling, feels and feel कौन सा option है आपर आएगा तो इसका answer बिल्कुल आएगा आपका feel I feel depressed when I go for the interview next read the following sentence to find out whether there is any grammatical error in any part question है before the alarm had stopped ringing Nisha had telephoned the police तो यहां पर आपके आहें first option A, B, C and D कौन से पार्ट में error है तो यह आपका tense क्वेश्चन है अगर आपका tense topic clear होगा तो आप इसके अंसर को जो वो easily tackled भी कर पाएंगे तो देखो यहां पर लिख है before the alarm had stopped यहां पर had stopped नहीं आएगा, had नहीं आएगा, only stopped आएगा, क्यूंकि दिखो जबी past perfect में जो कारे पहले होता है उसके लिए हम क्या लगाते है, past perfect tense लेते हैं और जो बाद में होता है, बाद में पूरो अंता है कारे उसके लिए हम क्या लेते हैं, past indefinite tense लेते हैं, तो यहां पर जो है वो आपका option जो है वो ठीक है, आपको first option right है, a part में यहां पर error है, feminine of earl, sultan, philly, heart and countess, तो सबसे पहले earl का meaning क्या होता है, earl का meaning होता है, जैसे कि कुलीन जन की एक उपाद ही होती है, जैसे आपका राजा लोग जो होते हैं, उसको कह सकते हैं, तो आपका जो सुल्तान है, सुल्तान होता है आपका वादशा, ठीक है, सुल्तान आपका वादशा होता है, और आपका जो यहां पर philly लिखा हुआ है, तो philly का meaning होता है, आपका बचेडी, ठीक है, बचेडी होता है, वही हार्ट लिखा है, तो हार्ट का meaning होता है, आपका हिरन, तो countess, countess का meaning होता है, आपका बेगम, या कुली इस्तरी भी बोलते हैं, ठीक है, कुलीन इस्तरी, तो अब आपको आपको अंसर बिल्कुल क्लियर हो गया, कि कुलीन जनकी उपाध्धी का आपका अर्ल का फेमिनीन होगा आपका काउंटेस, नेक्स्ट क्वेस्टन है, प्लूरल ओफ लॉकस, लॉककी, लॉककस, लॉककी, थोड़ा-थोड़ा, तो इसमें क्या आएगा आपका राइट अंसर, तो इसका जो है, राइट अंसर रहेगा लॉककस का, आप्शन, ए, लॉककी, L-O-C-I, इस राइट अंसर, नेक्स्ट क्वेस्टन है, what is the most appropriate antonym of the given word, Consignments, Consignments का जो है, वो antonym कौन सा होगा, इन 4 options में से, Deliveries, Shipments, Relegations and Disposals, Consignment का मीनिंग क्या होता है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, Consignment, इसका मीनिंग होता है, आपका परिश्करण, परिश्करण, ठीक है जी, तो भही, Deliveries का मीनिंग क्या होता है, Deliveries का मीनि जैसे Delivery, तो shipment, shipment होता है, आपका भेजना, ठीक है, भेजना, आपका जो relegation, इसका मीनिंग होता है, निर्वासन, निर्वासन, और disposal का मीनिंग होता है, आपका निप्तान, तो अब जो है, वो इसका क्या है, का राइट अंसर, consignment का antonium होगा, आपका disposal, ठीक है, परिश्करण का निप्तान, next question है, what is the most appropriate synonym of the given word, throttled, throttled का जो है, वो synonym क्या होगा, options है, strangled, unfettered, constricted, and option D है, आपका liberated, सबसे पहले throttled क्या होता है, इसका पता होना चाहिए, throttled होता है, आपका कुचलन, तो इसका synonym देखो क्या आएगा, strangled का मीनिंग क्या होता है, गला घोट कर मारना, ठीक है, तो बही, unfettered का मीनिंग होता है, निरंग कुश, और constricted का मीनिंग होता है, आपका क्या, दबाना, और liberated का मीनिंग होता है, आपका मुक्त, अब आपको ऑन से बिलकुल मिल गया होगा, कि आपका जो है, इस question का right answer रहेगा, option C, constricted, ठीक है, कुचलना, दबाना, synonym है, next question है, direction है, choose a correct one word substitution of the given sentence mentioned below, a foreigner who settles in a country, उसको क्या बोलते है, alien, immigrant, immigrant and visitor, alien, alien का मीनिंग क्या होता है, alien होता है, जो विदेशी चीज़िक है, उसे बोलते है, आपका immigrant होता है, immigrant होता है, उत परवासी, उत परवासी, वहीं immigrant होता है, वो अपरवासी, visitor जो होते हैं, अगुंतक जो होते हैं, उनको बोलते हैं, तो अब इसका meaning क्या हो रहेगा, आपका जो है, one word substitution, तो राइट अंसर है आपका, question number 18 का, C, immigrant, अपरवासी, नेक्स्ट वर्शन है, select the most appropriate meaning of the given idiom, wear the palm, option है, to bring joyful news, to lose a game, to advocate peace, and to be a winner, तो wear the palm का meaning क्या होता है, विजेता बनना, ठीक है, इसका meaning होता है, विजेता बनना, to bring joyful news, it means कि सुखद समाचाद लाने के लिए, to lose a game, आपका गेम हारना, to advocate peace, यानि कि शांती की बकालत करना, और 2-way winner, यानि विजेता होना, तो अब इसका answer आपको बिल्कुल clear मिल गया है, कि क्या होगा, option, D is the right answer, to be a winner, जो है वो आपका, B, wear the palm का idiom है, next question है, आपका, English action का last, आपका question है, choose appropriate prepositions for the given sentence, they drop blank, पुने blank, Mumbai, options आपको यहां पर दिख रहे हैं, कौन से आपके यहां पर preparation फिल होगी, add to, to at, from to, and more than one of the above, देखो यहां पर क्याएगा, add का मेनिंग होते है, पर, k यहां के लिए हम यूज करते है, तो भही to, अम की दिशा में है, यह के और के लिए करते है, and from का मेनिंग होता है, तो क्या आएगा, तो यहां पर आएगा, दे, ड्रॉव, फ्रॉम, पुने, टू, मुंबई, सो यहां पर from and to कहां पर है, option C, so option C is the correct answer, यह थे हमारे English action से most important आज के इस वीडियो के questions, I hope आपको हमारे आज के MCQs जो वो बहुत पसंद भी आयोंगे, और हालपूल भी रहे होंगे, वीडियो आपको कैसा लगा, अपनी वैलिबल फीटबेक दो है, जरूर दीजे के comment section में, और आपके कितना score हुआ है, यह भी आप comment section में, जरूर जरूर जाईएगा, और इसी तरह के और वीडियो के लिए, जो हमारे साम चैनल के साथ जुड़े रहेगा, अगर आप first time हमारे चैनल पर विज़ित करें, तो please subscribe the channel, hit the like button and press the bell icon for latest videos, notification, मिलते हम आपसे next video में, इसके next part के साथ, तब तक लिए thank you, have a good day, bye bye.